नमस्कार, The Fullvolume में आपका स्वागत है और मैं हूं विवेक। जब WhatsApp अपनी नई पॉलिसी लाया था और फेसबुक के साथ शेयर करने की बात कही थी, तब आम लोगों ने काफ़ी ट्रोल किया और काफ़ी नाराज़गी जाहिर की थी। हालांकि WhatsApp ने यह पॉलिसी कुछ देर के लिए वापस ले ली है, लेकिन फिर भी आम लोग अब नया विकल्प ढूंढना शुरू कर चुके हैं। जैसे उन्होंने सिग्नल का इस्तेमाल किया, टेलीग्राम का इस्तेमाल किया। हालांकि प्राइवेट पॉलिसी के लिए भारत में कोई उचित कानून नहीं है, लेकिन फिर भी भारत सरकार ने डेटा को बचाने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए अपना एक देसी ऐप लॉन्च किया है। अगर सरकास्टिक वे में हम कहें तो WhatsApp की सौतन आ रही है, यानी DESI सौतन। और इस DESI सौतन की अगर बात करते हैं तो ये बड़ा सिंपल सा फॉर्म है। जैसे आप WhatsApp में मैसेज करते हैं, वैसे इस DESI सौतन ऐप से आप हर चाहने वाले को मैसेज कर सकते हैं। और इस DESI सौतन का नाम है संदेश। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं कि संदेश कैसे काम करता है और कितना फायदेमंद है और कितना देसी है। तो इस वीडियो के माध्यम से समझिए आप।
Sandes App को एंड्रॉयड और आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम के सपोर्ट के साथ तैयार किया गया है, यानी कि यह एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम पे मौजूद होंगे। इस ऐप को नए मॉडर्न चैटिंग ऐप्स जैसा ही बनाया गया है। चैटिंग ऐप में वॉइस और डेटा को भी भेजा जा सकता है। मतलब यह कि इस ऐप से आप बिल्कुल WhatsApp की तरह ही चैट और वॉइस कॉल कर सकते हैं। साइन इन करने के लिए इसमें यूजर्स को तीन ऑप्शन मिलेंगे। आप साइन इन संदेश LDAP, साइन इन संदेश OTP और संदेश वेब के जरिए साइन इन कर सकते हैं। यूजर्स इनमें से किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट करके OTP प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि अभी यह सरकारी कर्मचारियों के लिए उपयोग में होगा, फिलहाल आम लोगों को इसे यूज करने की इजाज़त नहीं है। अगर कोई इस साइट पर क्लिक करता है तो उसे this authentication method is applicable for authorised government officials का मैसेज देखने को मिलता है। टेस्टिंग कंप्लीट होने के बाद ये ऐप सभी के लिए उपलब्ध होगा। अगर फिलहाल आप इस ऐप को देखना चाहते हैं तो G I M S dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाने पर आपको यह ऐप दिखेगा। इसमें अशोक चक्र का लोगो देखा जा सकता है। हमारी रिसर्च के अनुसार इस ऐप के तीन लेयर्स हैं। तीनों लेयर्स मिलकर एक तिरंगा बनाते हैं और अशोक चक्र इसके बीच में है।
भैया सौतन हो तो ऐसी हो, क्योंकि दूसरे की जली तो पूरी जली। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए The Fullvolume, और हमारा ऐप है प्ले स्टोर पे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि साथ में जो खबर है और यूट्यूब की जो लिंक्स है, सारा डिटेल आपको वहां पे मिल जाएगा। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए The Fullvolume. नमस्कार।